Supreme Court ने एक अहम फैसले में कहा है कि बेटी को पिता की ओर से उनकी जो पैतृक संपत्ति है उसमें बराबरी का हक उन्हें मिलेगा। हालाँकि ये फैसला इस मायने में काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि 2005 में हिंदू सक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट जब आया था उसके बाद ही बेटी को बराबरी का दर्जा मिल गया था, लेकिन कई सारे सवाल उठ खड़े हुए थे कि क्या उस कानून के वक्त या उससे पहले अगर बेटी का जन्म हुआ है तो क्या उसके लिए ये कानून लागू होगा, क्या कानून के वक्त अगर पिता की मौत हो चुकी हो तो क्या बेटी को संपत्ति में बराबरी का हक मिलेगा। तो ये तमाम सवाल सुप्रीम कोर्ट के सामने थे और सुप्रीम कोर्ट ने इन सवालों पे अपना फैसला दिया है और सुप्रीम कोर्ट ने साफ किया है कि बेटी को हर हाल में बेटे के बराबर संपत्ति में अधिकार मिलेगा, उसकी पैतृक संपत्ति में वो जन्म से ही अधिकारी हो जाती है। तो सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला निश्चित तौर पे दूरगामी असर डालेगा। आज नवभारत टाइम्स ऑनलाइन में मेरे यानी राजेश चौधरी के साथ इस मुद्दे पर बात करने के लिए मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट की एडवोकेट रेखा अग्रवाल। रेखा अग्रवाल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है नवभारत टाइम्स।
राजेश जी, जो ये जो कल एक ऐतिहासिक फैसला आया है, ये एक बहुत बड़ी नजीर बनेगी हमारे समाज के लिए, क्योंकि जो वैसे तो आपने अभी खुद ही बताया कि 2005 के अंदर ही संशोधन आ गया था कानून के अंदर, जहां पे लड़कियों को पैतृक संपत्ति के अंदर अधिकार दे दिया गया था। और सेक्शन 6 जो हिंदू सक्सेशन एक्ट का है, जहां पे कोपार्सनर की जो परिभाषा है उसके अंदर सिर्फ पुत्रों को माना जाता था, 2005 के अंदर सेक्शन 6 के अंदर क्लैरिफाई कर दिया गया कि इसमें लड़कियां भी जो है वो मानी जाएंगी कि ये भी कोपार्सनर है, यानी कि इनका इनका भी पूरा अधिकार है पिता की संपत्ति में। परंतु 2005 का जो संशोधन आया था उसके बाद में भी कुछ किंतु परंतु रह गए थे कि क्या ये जो बदलाव आया, जो संशोधन आया, किस उम्र की लड़कियों को लागू होएगा और क्या उनके पिता का 2005 में 9/9/2005 को जब से लागू हुआ तब से ये जो उनके पिता हैं उनको जीवित होना जरूरी है कि नहीं। तो 2005 के बाद में भी 15 साल होने को आ गए उस बात को, अभी भी लड़कियों को अपना जो अधिकार था वो पूरी तरीके से मिल नहीं रहा था, उनको वंचित रखा जा रहा था। और कोर्ट के अंदर आ, कई बार इस तरह के मुद्दे उठाए जाते थे, जो ऑपोजिट साइड है वो ये करती थी कि नहीं, लड़की को इस संशोधन के बाद में भी अधिकार नहीं है, क्योंकि या तो उसका जन्म नहीं हुआ, वो 2005 के बाद में पैदा हुई है, उसका जन्म 2005 के बाद में हुआ है, या 9/9/2005 के तारीख पर उनके पिता जीवित नहीं थे।
सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला था जिसका नाम था प्रकाश वर्सेस फूलवती, जिसके अंदर ये जो जजमेंट थी ये पास हुई थी। और उस उस जजमेंट के बावजूद जैसे मैंने कहा कि ये बहुत से ये सवाल लोगों के दिमाग में रह गए थे, लड़कियों के दिमाग में भी रह गए थे। उनको लगता था कि क्या पता नहीं ये संशोधन हमारे पर लागू होता है कि नहीं होता, उसकी वजह से वो अपना अधिकार को क्लेम नहीं करती थी। और जो भाई होते थे या ऑपोजिट साइड के ऊपर जो भी इसका विरोध करते थे, वो भी इस बात को उठाते थे कि नहीं नहीं, आपका जन्म नहीं हुआ 2005 में, आप पहले नहीं जन्म हुआ, आप बाद में पैदा हुए हैं, या पिताजी जो थे इस तारीख के ऊपर जीवित नहीं रहे तो हम आपको अधिकार नहीं देंगे। खैर, इन सारी बातों को कल सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले के अंदर बिल्कुल इसको स्पष्ट कर दिया गया है कि जो अमेंडमेंट नौ नौ दो हजार, ये जो 2005 में जो हुआ था, ये हर लड़की के ऊपर लागू होगा, भले उसका जन्म नौ नौ दो हजार पांच के पहले हुआ हो या बाद में हुआ हो, वो कुंवारी हो या शादीशुदा हो, विधवा हो या कोई भी स्थिति के अंदर हो, तो यानी कि जन्म से ही अधिकार हो गया।
पहले हुआ हो या बाद में हो?
जैसे पुत्रों को माना जाता था कि पुत्रों का भी जो, जो अधिकार है पैतृक संपत्ति में, वो माँ के गर्भ में ही जो है वो एस्टेब्लिश हो जाता है, गर्भ से ही हो जाता है, जन्म लेना तो बाद की बात है। तो पुत्रों को जब इतने, बेटों को इतने ऊपर रखा जाता था, एक ऊंचे पेडेस्टल के ऊपर रखा जाता था, लड़कियों को वो अधिकार नहीं दिया जाता था। तो अब सुप्रीम कोर्ट के इस कल के फैसले के बाद में तीन जजेस का फैसला है, उसके बाद में अब लड़की जो है वो भी अपने भाई के बराबर जन्म सिद्ध अधिकार हो गया, यानी कि बहुत सिंपल शब्दों में जन्म से ही उसका अधिकार हो जाता है, चाहे वो किसी भी उम्र की हो, चाहे नौ नौ दो हजार पांच के पहले की पैदा हुई भी हो या बाद की हुई भी हो, या 2005 में उसके पिता जीवित हो या नहीं हो, यानी कि कुल मिला के कोई भी लड़की।
आ, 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 रे, रे, रेखा जी रे, रेखा जी तो सवाल है कि जब जन्मसिद्ध अधिकार हो गया तो कोई भी लड़की ये पार्टीशन के लिए या अपने पैतृक संपत्ति के अधिकार के लिए कोर्ट जा सकती है अगर उसे संपत्ति का अधिकार नहीं मिल रहा है तो?
बिल्कुल, आज जो कल फैसला हुआ है उसके बाद में लड़कियों का जब जन्म सिद्ध अधिकार पैतृक संपत्ति में, पिता की में, दादा लाई संपत्ति में मान लिया गया है, तो जब भी वो चाहें, किसी भी उम्र में चाहें, यहाँ यहाँ तक कि अगर वो नाबालिग भी हैं तो भी अपने अधिकार को क्लेम कर सकती है, क्योंकि अगर वो नाबालिग हैं तो उनकी अगर आ, आ, माता है या कोई भी व्यक्ति है जो उनका साथ देता है और उनको कोर्ट में जाने को लेके जाता है, तो नाबालिग लड़की भी जो है, माइनर भी अपने अधिकार को क्लेम कर सकती है, शादीशुदा भी क्लेम कर सकती है। अब अगर शादीशुदा नहीं है, कुंवारी है तो भी क्लेम कर सकती है। अगर किसी समय में अगर वो विधवा हो जाती है शादी के बाद में तो भी अपने अधिकार को क्लेम कर सकती है। तो किसी भी उम्र में अब कोई भी तरह का किंतु परंतु नहीं रह गया, कोई भी अड़चन नहीं रह गई। किसी भी उम्र की लड़की अपने जो पैतृक संपत्ति में अधिकार मांग सकती है और अगर वो, वो उसको उसके जो परिवार के लोग हैं, उसके भाई बंधु जो हैं, अगर अपना अधिकार अपने आप नहीं देते हैं तो आज उस लड़की को, उस कन्या को अधिकार है कि वो कोर्ट में जाके पार्टीशन का यानी कि बंटवारे का जो केस है सिविल सूट फ़ाइल कर सकती हैं और अपना जो हिस्सा है उसको क्लेम कर सकती हैं।
आ, इस फैसले का जो भारतीय समाज का जो ताना बाना है उस पे आप कैसे असर डालेगा, इस बारे में हम आपसे जानना चाहते हैं।
राजेश जी, ये एक बहुत दुख की बात है कि हमारे देश में लड़कियों को हम देवी का दर्जा देते हैं और पूछते हैं, नवरात्रों के अंदर अपनी बेटियों को पूछते हैं, पर उसके बावजूद जब पूजा करना तो बहुत आसान है, परंतु जब उस अधिकारों की बात आती है, अगर वो अपना अधिकार मांगती है तो उसको एक बहुत गलत दृष्टि से देखा जाता है कि ये तो बहुत ही अपने पिता के घर के अंदर अपने भाइयों का जैसे कोई अधिकार क्लेम कर रही है। तो अभी तक हमारी सोच ऐसी रही है कि लड़कियों को कोई हिस्सा नहीं मिलना चाहिए अपनी पैतृक संपत्ति में, उसका जो भी अधिकार है अपनी सिर्फ पति की संपत्ति में ही होगा, वो भी पति के देहांत के बाद में सिर्फ उसको मेंटेनेंस का अधिकार है वगैरह वगैरह। तो अब मुझे लगता है कि समाज में जब तक बदलाव नहीं आएगा, और वो बदलाव महिलाओं में भी आना जरूरी है और पुरुषों के अंदर भी सोच बदलनी बहुत जरूरी है। जब तक हम लड़कियों को बराबर का दर्जा नहीं देंगे, बराबर का हिस्सा नहीं देंगे और उनको एक समाज का उतना ही इम्पोर्टेंट हिस्सा नहीं मांगेंगे पुरुषों के बराबर, अपने भाइयों के बराबर, तब तक हमको ये लगेगा कि लड़कियों को अगर सिर्फ एक जीने का भत्ता मिल जाए, यानी कि अगर वो पिता के घर में है तो रोटी कपड़ा मकान मिल जाए तो भी बहुत है, और अगर अपने पति के घर में तो भी रोटी कपड़ा मकान मिलना चाहिए, उससे ज्यादा उसको क्लेम करने का अधिकार नहीं है। इस तरह की जो सोच है, इस तरह की मानसिकता अभी भी समाज के अंदर है। और अगर कोई भी लड़की शादी होने के बाद भी अपने पिता का अपने संपत्ति में अगर अपना हिस्सा मांगती है तो उसका जो है अक्सर ये देखा जाता है, हम कोर्ट में देखते हैं कि जो लड़कियों का जो अपना रिश्ता है अपने भाइयों के साथ में, अपने मायके के अंदर, अपने पीहर में, वो बहुत उसमें दरार पड़ जाती है और उसका दरवाजा बंद हो जाता है।
आ, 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 रे, रेखा जी, एक इसमें सवाल है कि जब सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला दिया, कानून 2005 में बना हुआ है, 1956 में हिंदू सक्सेशन एक्ट जबकि वजूद में आ गया था, तो आ, सारे क्लैरिफिकेशन हो गए और जाहिर सी बात है कि बेटी को बराबरी का दर्जा दे रहा है कानून, तो जो सामाजिक अवधारणा है इस बात को कैसे बदला जाए? सामाजिक जो अवधारणा है कि बेटी को ऐसे ही गुजारा दे दिया जाए, तो उस अवधारणा को बदलने की जरूरत है, क्योंकि वो बिल्कुल बराबरी का दर्जा उसे मिला है, तो वो अवधारणा कैसे बदले?
इसके लिए हमें एक जागरूकता की एक मुहिम चलानी पड़ेगी हमारे समाज में, सामाजिक तौर पे, कानूनी तौर के ऊपर कानूनी तौर के ऊपर अगर अगर हम देखें तो इसकी कोई वर्कशॉप्स होनी चाहिए हमारे समाज के अंदर, नुक्कड़ नाटक होने चाहिए, आपके ऑनलाइन माध्यम के से भी इस तरह के जो शोज होंगे जहां पर लोग अपनी मानसिकता को बदलेंगे। कानून के बारे में जो एक, एक धारणा है कि भाई हम इन बातों को नहीं समझते तो वकील समझते या कोर्ट कचहरी की बातें हैं, इस धारणा को जो हम जबरदस्ती रख लेते हैं, जहां हमें सूट करता है हम अपने आप को बिल्कुल इग्नोरेंट शो करना चाहते हैं कानून के बारे में, इन धारणाओं को हमें बदलनी पड़ेगी। इस बात को एक्सेप्ट करने का करना पड़ेगा कि लड़के लड़की के अंदर कोई तरह का फर्क नहीं है, चाहे वो पढ़ी लिखी हो, अपने पाँव पे भी खड़ी होकर लड़की, तो भी अगर उसका अधिकार है तो उसको हमें अधिकार देना पड़ेगा। अगर कोई लड़की अपना अधिकार मांगती है तो वो कोई पाप नहीं कर रही है, कोई अन्याय नहीं कर रही है, वो, वो असामाजिक बात नहीं कर रही है। जब तक हम इस मानसिकता को नहीं बदलते तब तक हम अपनी लड़कियों को दबाते रहेंगे और कोई भी लड़की अपना हिस्सा मांगेगी तो हम उसको गलत दृष्टि से देखेंगे।
आ,
भले लड़की अपना अधिकार मांग के चाहे वो चाहे तो उसको खुद इस्तेमाल करे, अगर उसको जरूरत है तो खुद इस्तेमाल करे, अगर खुद को उसको जरूरत नहीं है तो हो सकता है कि अपनी उस अधिकार को किसी भाई को भी दे सकती है जिसको जरूरत हो, किसी बहन को भी दे सकती है, या जो चाहे तो उसको दान दक्षिणा के अंदर भी दे सकती है, परंतु हमें उसका अधिकार देना ही पड़ेगा, हम उसको अपने अधिकार से वंचित नहीं कर सकते। इसकी जागरूकता, इसकी मानसिकता जो है पॉजिटिव दृष्टि के अंदर आनी बहुत ज्यादा जरूरी है।
आ, एक आखिर में ये सवाल है कि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और लोअर कोर्ट, तमाम जगह आपने ऐसे केसेस देखे हैं, उन्होंने आप आपके बहुत सारे ऐसे क्लाइंट भी रहे हैं। दिक्कतें कहाँ आती है, ये हम जानना चाहते
दिक्कतें वहां आती है राजेश जी, जहां पर पहली बात तो ये जो संपत्ति जो है उसका कैरेक्टर नहीं पता चलता है कि क्या वो पैतृक संपत्ति है या सेल्फ अक्वायर्ड। अक्सर मैंने देखा है अपने लीगल प्रोफेशन के एक्सपीरियंस में कि जब लड़कियां अपना हिस्सा मांगती हैं अपने भाइयों से, पिता के देहांत के बाद में मांगती हैं, कई बार तो उनकी जो माएँ होती हैं, उनकी माताएं, वो भी उनको सपोर्ट नहीं करती है, क्योंकि वो अपने बे, बेटों के सामने इतनी दबी हुई होती हैं। उनको लगता है कि भी हमें तो अपने बेटों के साथ में ही रहना, ये बेटी है, ये तो शादी करके अपने घर चले गई, ये तो हमारा घर जो है तोड़ने के लिए आ गई है, हम तो जिस भी हाल में है बहुत खुश हैं। इस तरह की मा, माताओं की भी मानसिकता होती है, बेटों की भी इस तरह की मानसिकता होती है कि भी जो भी हमने जो जो पिताजी ने तुम्हारी शादी में लगाना था पैसा, जो तुम्हें दहेज दे, देना था वो दे दिया, अब तुम पराई लड़की हो गई हो। तो पहली बात तो जैसे मैंने बताया कोर्ट में मानसिकता की आती है जहाँ पे लड़की को कोई सपोर्ट करने वाला नहीं होता, ना भाई सपोर्ट करने वाले, ना माँ माँ भी सपोर्ट करने वाली। दूसरा, जहां पर जो संपत्ति जिसका बंटवारा लड़की मांग रही है उसको उसको जो है ना, उसको गोल मटोल जो है कोर्ट के अंदर लड़के के जो वकील हैं वो वो प्रोजेक्ट करते हैं और कहते हैं कि नहीं, ये तो जो थी सेल्फ अक्वायर्ड संपत्ति थी, निजी संपत्ति थी, और निजी संपत्ति तो जी थी अगर पिता वसीयत कर गए हैं, अगर वसीयत कर गए हैं तो वसीयत के हिसाब से बंटवारा होगा। तो कई बार ये होता था कि जो वसीयत है वो भी एक फोर्जरी होती थी, वो सही जो वसीयत नहीं होती थी।
जो बेटे हैं वो कई बार अपने पिता के जीवन काल के अंदर ही उनसे कोई उल्टी सीधी विल बनवा लेते थे, वसीयत बनवा के अपने नाम पे सब कुछ अर्जित कर लेते थे, या पिता के बाद में भी कोई फोर्ज करके कोई विल बना लेते थे। तो जो लड़के थे, जो जो पुरुष पक्ष है, जो बेटों का पक्ष पक्ष है, वो कोर्ट में इसको घुमा फिरा के ये शो करने की कोशिश कर करते थे कि जिस संपत्ति पे तुम अधिकार मांग रही हो, पहली बात वो संपत्ति पे तुम्हारा अधिकार वैसे ही नहीं है, क्योंकि ये दादा लाई ये पैतृक संपत्ति नहीं है, ये हमारे अपने पिताजी की सेल्फ अक्वायर्ड निजी संपत्ति थी जिसको उन्होंने ये वसीयत कर दी और उस वसीयत के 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 आधार के ऊपर ये सारी की सारी संपत्ति फलाने बेटे की या माँ की जो है ये हो गई। और कई बार जो होता है, जो पिता जो होते हैं उन लोग, वो लोग भी अपने बेटों के प्रेशर में आके या सामाजिक प्रेशर, ताना बाना समाज का ऐसा है कि पिता भी जो है कई बार सारी स्थिति को जानते हुए भी अपनी बेटियों को नहीं देना चाहते और वो लिख देते हैं कि जो जो भी हमने अपनी बेटियों को दे, कर, देना था हम शादी में सब कुछ दे चुके हैं और हम बेटी को अब कुछ और नहीं देना चाहते। तो जो वसीयत है वो भी प्रॉब्लम, वो वसीयत जो पिता की वसीयत है वो ही प्रॉब्लम क्रिएट कर देती है, जहां पे पिता अपने हाथ से अपनी बेटियों का हक जो है वो ले लेते हैं और कहते हैं कि हमने शादी में दे दिया, अब हम इनको कुछ देने की जरूरत नहीं है।
तो अवधारणा बदलने की जरूरत
तो ये संपत्ति की जो प्रॉब्लम है, जैसे मैंने बताया, ये संपत्ति पैतृक है कि निजी संपत्ति है, इसका क्लैरिटी होना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। और दूसरा, अगर वसीयत जो है वो उसमें अगर बेटियों का अधिकार छीन लिया है, पिता ने खुद ही छीन लिया, उनको वंचित कर दिया है, तो ये भी जो वसीयत है ये कोर्ट के अंदर प्रॉब्लम क्रिएट करती है। और फिर लड़कियां जो है जब अपना अधिकार मांगती हैं तो उस वसीयत को चैलेंज करती हैं, या तो वो कहती है कि ये संपत्ति पैतृक है, हमें अधिकार दो, ये निजी संपत्ति नहीं है, हमें अपने आप अधिकार मिलता है, या वो वसीयत को चैलेंज करती है और कहती है कि जो वसीयत है इसको फोर्ज करके, इसको फोर्ज कर दिया गया, इसके अंदर षड्यंत्र रचा गया है और ये वसीयत जो सही नहीं है और हमारे को इसमें अधिकार मिलना चाहिए।
है। रेखा जी, इसका मतलब साफ है कि जो आपने बताया कि बेटी को जब जन्मसिद्ध अधिकार है तो उस अधिकार को हमें समझना पड़ेगा, सामाजिक तौर पे भी कानून जब ऐसा कहता है तो उसको मानना पड़ेगा, उसका जन्मसिद्ध अधिकार है। वैसे भी जो कानून है उस हिसाब से आप लड़की को या तो ससुराल में या मैके में कहीं तो दादा लाई प्रॉपर्टी में अधिकार देंगे। क्योंकि कानून ऐसा है कि ससुराल में पति का जो की जो हिस्सेदारी है उस पति के मरने के बाद ही उस विधवा को वहां अधिकार मिलता है, उससे पहले ससुराल में वो क्लेम नहीं कर सकती।
जी।
अगर वो ससुराल में भी क्लेम नहीं कर सकती, अगर पति से अनबन होती है, कल को कल को अलगाव होता है, तो भी पति के हैसियत के हिसाब से उसे गुजारा भत्ता सिर्फ मिलता है, इससे ज्यादा कुछ नहीं मिलता।
जी।
तो लड़की को कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट करने की जरूरत थी और कानून ने इसीलिए उसे मायके में बेटे के बराबर अधिकार दिया है। इस बात को हमें समझना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट से अब बिल्कुल साफ है कि लड़की जन्म से ही लड़के के बराबर संपत्ति, पैतृक संपत्ति की अधिकारी बनी है, चाहे उसका जन्म कानून से पहले हुआ हो, कानून के बाद हुआ हो, पिताजी तब तब जिंदा थे या नहीं थे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और जाहिर सी बात है, इस जजमेंट का हमारे समाज पर दूरगामी प्रभाव पड़ेगा। जैसा आपने बताया कि जागरूकता की जरूरत है, सामाजिक सोच बदलने की जरूरत है, तभी बेटा और बेटी को बराबरी का दर्जा मिल पाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद रेखा जी, आपने नवभारत टाइम्स के लिए वक्त निकाला।
धन्यवाद राजेश जी।
तो ये ये थी रेखा अग्रवाल, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला और आज के लिए इतना ही। नमस्कार।